हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल HP शिक्षा में। तो फ्रेंड्स आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स आज हम कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के एमसीक्यू क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और फ्रेंड्स इससे पहले अगर आपने चंबा डिस्ट्रिक्ट के एमसीक्यू वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आपको आई बटन दिखाई दे रहा होगा, तो वहां पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और फ्रेंड्स इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल HP शिक्षा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा ज़िले में कुल कितने विकासखंड हैं? तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश के जो कांगड़ा ज़िला है इसमें जो विकासखंड की जो संख्या है ये है पंद्रह। तो सबसे ज़्यादा जो विकासखंड हैं ये कांगड़ा ज़िले में है। तो फ्रेंड्स कांगड़ा ज़िले में सर्वाधिक आबादी पाई जाती है, तो इसकी विकासखंड की जो संख्या है ये है पंद्रह। तो इसका जो ऑप्शन थ्री है ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा ज़िले का पुराना नाम क्या था? तो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा ज़िले का जो पुराना नाम था ये था त्रिगर्त। तो इसका जो ऑप्शन टू है ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, त्रिगर्त का अर्थ है। तो फ्रेंड्स त्रिगर्त का जो अर्थ है ये है रावी, ब्यास और सतलुज के बीच फैले भूभाग का क्षेत्र। तो फ्रेंड्स ये त्रिगर्त का अर्थ है, तो आपको ये याद रखना है, त्रिगर्त का जो अर्थ है रावी, ब्यास और सतलुज के बीच फैले भूभाग का क्षेत्र। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, कांगड़ा रियासत की स्थापना किसने की? तो कांगड़ा रियासत की जो स्थापना की गई थी ये भूमिचंद के द्वारा की गई थी स्थापना, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कांगड़ा रियासत की जो स्थापना की गई है ये भूमिचंद के द्वारा की गई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, विलियम मूरक्राफ्ट ने कांगड़ा की यात्रा कब की? तो फ्रेंड्स विलियम मूरक्राफ्ट ने जो कांगड़ा की यात्रा की थी ये की थी अठारह सौ बत्तीस में। तो फ्रेंड्स इसके अलावा इन्होंने ये चंबा भी आए थे, तो चंबा में भी इन्होंने अठारह सौ बत्तीस में ही ये यात्रा की थी। तो फ्रेंड्स इसका जो ऑप्शन टू है ये राइट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इससे इसके अलावा अगर ये पूछा जाए कि विलियम मूरक्राफ्ट जो थे ये चंबा कब आए थे, तो ये अठारह सौ बत्तीस में ही आए थे और कांगड़ा में भी ये अठारह सौ बत्तीस में ही आए थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, गुलेर रियासत की राजधानी हरिपुर में थी, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? तो फ्रेंड्स गुलेर रियासत की जो स्थापना की गई थी ये हरिचंद जी के द्वारा की गई थी और इन्होंने राजधानी जो बनाया था ये बनाई थी राजधानी हरिपुर को इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था। तो इसका जो ऑप्शन टू है ये राइट हो जाएगा। तो गुलेर रियासत की जो स्थापना है ये हरिचंद के द्वारा की गई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलेर रियासत का पुराना नाम क्या था? तो गुलेर रियासत का जो पुराना नाम था ये था ग्वालियर। तो ग्वालियर जो था ये गुलेर रियासत का पुराना नाम था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, हमीरपुर में स्थित सुजानपुर शहर की स्थापना किसने की? तो फ्रेंड्स सुजानपुर शहर की जो स्थापना की गई थी ये की गई थी घमंड चंद के द्वारा। तो फ्रेंड्स ये जो हमीरपुर था ये पहले कांगड़ा का ही हिस्सा था, तो सुजानपुर की शहर की जो स्थापना की गई है ये घमंड चंद के द्वारा की गई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, कांगड़ा जिले में सर्वप्रथम पहला सिख आक्रमण किसने किया? तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो सिख आक्रमण किया गया था ये कांगड़ा जिले में, तो ये किया गया था जस्सा सिंह रामगढ़िया के द्वारा। तो जस्सा सिंह रामगढ़िया के द्वारा ये कांगड़ा जिले में सर्वप्रथम पहला सिख आक्रमण किया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, अमर सिंह थापा ने कांगड़ा के राजा संसार चंद को कब हराया? तो फ्रेंड्स अमर सिंह थापा ने कांगड़ा के राजा संसार चंद को हराया था। तो ये कब हराया था? तो ये हराया था इन्होंने 1805 में ये हराया था संसार चंद को अमर सिंह थापा ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये, संसार चंद ने महाराजा रणजीत सिंह के साथ मिलकर अमर सिंह थापा को कब हराया? तो फ्रेंड्स जो संसार चंद थे ये हार गए थे अमर सिंह थापा के साथ, तो फिर इन्होंने संधि की थी महाराजा रणजीत सिंह के साथ, तो इन्होंने साथ मिलकर ये युद्ध किया था, तो इससे अमर सिंह थापा जो थे ये हार गए थे। तो ये जो कब हारे थे? तो ये हारे थे 1809 में। तो फ्रेंड्स इन दोनों के बीच जो संधि हुई थी उस संधि का नाम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उस संधि का नाम जो है ये है ज्वालामुखी की संधि। तो ज्वालामुखी की जो संधि हुई थी ये हुई थी 1809 में। तो फ्रेंड्स जब संधि हुई थी उसके बाद इन्होंने ये अमर सिंह थापा को हरा हरा दिया था। तो इसका जो ऑप्शन टू है ये राइट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो महाराजा रणजीत सिंह संसारचंद के बीच ज्वालामुखी की संधि कब हुई? तो ये आपको पता ही है। तो 1809 में ये संधि हुई थी महाराजा रणजीत सिंह के बीच और संसारचंद के बीच। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, कांगड़ा किले के प्रथम मुगल किलेदार कौन थे? तो कांगड़ा किले के जो प्रथम मुगल किलेदार थे ये थे अली खान। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये प्रथम मुगल किलेदार थे कांगड़ा किले के। तो इसका ऑप्शन वन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, संसार चंद ने किस मंडी के राजा को 12 वर्षों तक बंदी बनाए रखा? तो फ्रेंड्स ये जो मंडी के राजा थे इनको बंदी बनाया था 12 वर्षों तक संसार चंद ने, और इन्होंने बंदी जो बनाया था ये नादौन में इन्होंने बनाए रखा था बंदी। और किसको बनाया था? तो इनका नाम था ईश्वरी सेन। तो ये कांगड़ा जिले से संबंधित, सॉरी फ्रेंड्स ये मंडी के राजा थे। तो संसार चंद ने इनको ये बंदी बनाए रखा था बारह वर्षों तक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नूरपुर राज्य का प्राचीन नाम क्या था? तो नूरपुर राज्य का जो प्राचीन नाम था ये था धमेरी जो था ये नूरपुर राज्य का प्राचीन नाम था। और फ्रेंड्स नूरपुर राज्य की जो राजधानी थी ये थी पठानकोट। तो पठानकोट आपको राजधानी भी याद रखनी है। तो नूरपुर राज्य का जो पुराना नाम था ये था धमेरी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नूरपुर राज्य की पुरानी राजधानी क्या थी? तो फ्रेंड्स मैंने अभी बताया आपको, तो ये पैठण जो थी यानी कि पठानकोट जो थी ये नूरपुर राज्य की पुरानी राजधानी थी। तो जो इसका ऑप्शन फोर है ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, कांगड़ा जिले में सर्वप्रथम चाय की खेती कब शुरू हुई? तो फ्रेंड्स सर्वप्रथम जो चाय की खेती शुरू हुई थी कांगड़ा जिले में ये हुई थी अठारह सौ उनतालीस में। तो अठारह सौ उनतालीस सॉरी फ्रेंड्स अठारह सौ उनचास में जो थी ये कांगड़ा जिले में सर्वप्रथम चाय की खेती शुरू की गई थी। तो जो इसका ऑप्शन टू है ये राइट हो जाएगा।
तो अठारह सौ उनचास में सर्वप्रथम चाय की खेती की गई थी कांगड़ा जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा में स्थित कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? तो फ्रेंड्स कृषि विश्वविद्यालय की जो स्थापना की गई थी जो पालमपुर में है, तो इसकी जो स्थापना की गई है ये उन्नीस सौ अठहत्तर में की गई है। तो जो इसका ऑप्शन वन है ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पोंग जल विद्युत परियोजना जो कि कांगड़ा जिले में स्थित है, इसकी कुल उत्पादन क्षमता कितनी है? तो फ्रेंड्स इसकी जो कुल उत्पादन क्षमता है ये तीन सौ छियानवे मेगावाट है। तो ये कांगड़ा जिले में स्थित है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये परियोजना है। तो इसमें जो इसका जो कुल उत्पादन है ये क्षमता जो है ये है तीन सौ छियानवे मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, शोभा सिंह आर्ट गैलरी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स जो शोभा सिंह आर्ट गैलरी है ये हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में स्थित है और कहाँ पे स्थित है? ये अंद्रेटा में स्थित है। तो इसका जो ऑप्शन वन है ये राइट हो जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, कांगड़ा जिले का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो फ्रेंड्स कांगड़ा जिले का जो कुल क्षेत्रफल है ये है पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस। तो जो इसका ऑप्शन वन है ये राइट हो जाएगा। तो ये क्षेत्रफल है कांगड़ा जिले का, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो फिरोज शाह तुगलक ज्वालामुखी मंदिर से कुल कितनी पुस्तकें अनुवाद करने के लिए ले गया था? तो फ्रेंड्स फिरोज शाह जो तुगलक थे ये ज्वालामुखी मंदिर से पुस्तकें ले गए थे अनुवाद करने के लिए। तो इनकी जो संख्या थी ये थी तेरह सौ पुस्तक को ये ले गए थे अनुवाद करने के लिए। तो इसका जो ऑप्शन टू है ये राइट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, गज बनेर जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये गज बनेर जो जल विद्युत परियोजना है तो ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं। तो फ्रेंड्स हम कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के ही क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं, तो आप इन क्वेश्चंस को ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, कांगड़ा जिले का मसरूर रॉक कट टेम्पल जो है मंदिर नागर शैली में बना हुआ। तो फ्रेंड्स ये आपने याद भी रखना किस शैली में बना है, तो ये नागर शैली में बना है। तो इसका निर्माण किस राजा के द्वारा किया गया? तो फ्रेंड्स इसका जो निर्माण किया गया था ये कश्मीर के राजा थे, राजा ललित आदित्य के द्वारा ये मसरूर रॉक कट मंदिर का निर्माण किया गया था। तो फ्रेंड्स ये पंद्रह मंदिरों का समूह है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, राजा ललित आदित्य के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, डल झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स डल झील जो है ये हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में स्थित है। तो इसका जो ऑप्शन वन है ये राइट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये धर्मशाला में स्थित है कांगड़ा के। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, मसरूर रॉक कट मंदिर को हिमाचल का अजंता भी कहा जाता है। तो फ्रेंड्स मसरूर रॉक कट जो है मंदिर जो है इनको हिमाचल की अजंता भी कहा जाता है। तो ये कुल कितने मंदिरों का समूह है? तो फ्रेंड्स मैंने आपको पीछे ही बता दिया है, तो ये पंद्रह मंदिरों का समूह है। तो इसका जो ऑप्शन टू है ये राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, प्रसिद्ध झरने लुलानी सुलह हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित हैं? तो फ्रेंड्स ये जो झरने हैं ये ठंडे झरने हैं और इन झरनों का नाम है लुलानी सुलह। तो हिमाचल प्रदेश के ये जो ज़िले में स्थित हैं ये कांगड़ा ज़िले में स्थित हैं। तो ये झरने आपने याद रखने हैं, लुलानी और सुलह। तो फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं परीक्षा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती है बलिदान की पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो फ्रेंड्स ये जो पुस्तक है धरती है बलिदान की, ये पुस्तक लिखी लिखी गई है शांता जी के द्वारा। तो इसका जो ऑप्शन थ्री है ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दलाई लामा को नोबेल शांति पुरस्कार कब प्रदान किए गए? तो फ्रेंड्स ये जो नोबेल शांति पुरस्कार था ये इनको प्रदान किया गया था दलाई लामा को 1989 को ये पुरस्कार ये इनको प्रदान किया गया था जो नोबेल शांति पुरस्कार था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, कांगड़ा जिले में जन्मे पहाड़ी गांधी बाबा काशीराम का जन्म कब हुआ? तो फ्रेंड्स जो बाबा काशीराम जो हैं इनका जो जन्म हुआ था ये डाडा सिबा में हुआ था और कब हुआ था? तो ये हुआ था 11 जुलाई अठारह सौ बासी में ये जो बाबा काशीराम जो थे इनका जन्म हुआ था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है। तो इनको पहाड़ी गांधी बाबा पहाड़ी गांधी जी के नाम से भी जाना जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, उन्नीस सौ सैंतीस में गडरिया जनसभा को संबोधित करते हुए बाबा काशीराम को पहाड़ी गांधी का नाम किसने दिया था? फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये पहाड़ी गांधी का नाम जो दिया था बाबा काशीराम को, ये दिया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है। तो ये इनको जो नाम दिया गया था ये उन्नीस सौ सैंतीस में जो ये गदड़िया जनसभा जो हुई थी तो इनमें ये इनको ये नाम दिया गया था पहाड़ी गांधी। तो ये नाम जो दिया गया था ये दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, बाबा काशीराम को पहाड़ी बुलबुल कहकर किस व्यक्ति ने संबोधित किया? तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो पहाड़ी बुलबुल है ये जो नाम दिया था ये दिया था सरोजनी नायडू ने। तो सरोजनी नायडू के द्वारा दिया गया था ये नाम पहाड़ी बुलबुल। और जो पहाड़ी गांधी था ये नाम दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, संगोली की संधि गोरखा व अंग्रेजों के बीच किस वर्ष हुई? तो फ्रेंड्स ये जो संधि थी ये हुई थी जो 1815 में हुई थी ये संधि। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स ये संधि है संगोली की। तो ये संधि हुई थी 1815 में अंग्रेजों और गोरखा के बीच ये संधि हुई थी फ्रेंड्स। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमने 33 क्वेश्चंस को डिस्कस करा है। तो फ्रेंड्स इससे अगर आपको ये इस जो ये वीडियो मैंने बनाई है इस वीडियो के आपके पीडीएफ अगर आपको चाहिए होगी तो आप टेलीग्राम हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.